दोस्तों इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कुछ ऐसे ही गैजेट जो कि इससे पहले आपने यकीनन नहीं देखे होंगे। तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Number 10, next tube. Table पर रखने वाली क्लॉक्स तो आपने जरूर से देखी होंगी और इस्तेमाल भी करी होंगी, लेकिन अब जिस क्लॉक को मैं आपको दिखाने वाला हूं वो हो सकता है इससे पहले आपने कभी ना देखी हो। जी हाँ दोस्तों, ये एक तरीके की ऐसी क्लॉक होती है जहां पर आपको छोटे छोटे ट्यूब्स देखने को मिल जाएंगे एक लकड़ी के पैड पर, जहां पर अंदर की तरफ हर छोटे छोटे ट्यूब्स में LED panels लगे होते हैं। इन LED panels पे आपको एक एक कैरेक्टर देखने को मिल जाएगा जिससे कि आप टाइम देख सकते हैं। यही नहीं दोस्तों, इसमें आपको अलग अलग तरीके के काफी सारे एनिमेशन भी देखने को मिल जाते हैं जो कि इस क्लॉक को और भी ड्रामेटिक बनाते हैं। इसे आप अपनी टेबल पर रखकर इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर दिवाली में डेकोरेशन के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो है ना दोस्तों मजेदार सी ये क्लॉक। तो कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये घड़ी कैसी लगी। नंबर 9, रिही क्लॉक। दोस्तों अब मैं आपको एक ऐसी टेबल क्लॉक दिखाने वाला हूं जो कि यकीनन आपने ना तो कभी देखी होगी और ना तो कभी ऐसा कुछ इमेजिन किया होगा। जी हां दोस्तों, अब मैं बात करने वाला हूं एक ऐसी क्लॉक की जहां पर कैरेक्टर्स आपको किसी डिस्प्ले पर नहीं बल्कि आपको लिक्विड से बने हुए दिखाई देंगे। जी हां दोस्तों, इसमें इस तरीके के लिक्विड को इस्तेमाल किया जाता है जो कि मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज रखते हैं। और दोस्तों जब भी इसमें समय बदलता है यानी कि मिनट आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे, तो ये लिक्विड भी अपने नंबर्स का कैरेक्टर का शेप बदलता रहता है, यानी कि ये लिक्विड ही आपको टाइम बताने का काम करेगा। इस तरीके की technology को इसमें इस्तेमाल किया गया है जो कि इसे नॉर्मल किसी भी क्लॉक से काफी अलग बनाती है। यानी कि ऐसी क्लॉक ना तो आपने कभी देखी होगी और इस्तेमाल करने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। इस तरीके की घड़ी को आप अपनी टेबल पर सजा कर रख सकते हैं और लोग एक बार जरूर से इसके बारे में पूछेंगे कि आपने इसे कहां से परचेज किया है। तो अगर आप भी इसे खरीदना चाहते हैं तो इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। नंबर 8, एक्सको मिनी क्वाड्रप्ट रोबोट। दोस्तों रोबोटिक्स की दुनिया में हमने काफी तरक्की कर ली है और इस बात का अंदाजा आपको इस गैजेट को देखने के बाद जरूर से लग जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये एक तरीके का ऐसा पेट रोबोट होता है जिसकी हरकतें भी कुछ पेट वाली ही रहेंगी। बिल्कुल दोस्तों, इसे कुछ इस तरीके से प्रोग्राम किया गया है कि ये अपने मूवमेंट्स एकदम पेट की तरह कर सकता है। जिस तरीके से एक डॉग अपने पैरों का मूवमेंट करता है, ठीक इस रोबोट के मूवमेंट भी कुछ कुछ वैसे ही रहते हैं। यही नहीं, इसमें सामने की तरफ एक छोटी सी डिस्प्ले दे रखी होती है जिससे कि आप इसे कंट्रोल भी कर सकते हैं। और यही नहीं, ये एक तरीके का ओपन सोर्स रोबोट होता है जिसकी कोडिंग भी आप अपनी जरूरत के हिसाब से कर पाएंगे। ये बच्चों को खासा पसंद आएगा क्योंकि इसमें आपको नए नए फीचर्स देखने को मिल जाते हैं और काफी सारी चीजें आप इसे सिखा भी सकते हैं इसकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के माध्यम से। यानी कि बस आप इसे अपने हिसाब से प्रोग्राम करिए और ये ठीक उसी हिसाब से मूवमेंट करेगा। बच्चों के अंदर प्रोग्रामिंग स्किल डेवलप करने के लिए ये रोबोट काफी बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है और साथ ही साथ मस्ती मजाक के लिए तो इसका इस्तेमाल किया ही जा सकेगा फ्यूचर में। तो कमेंट करके बताएगा कि क्या आपको भी रोबोट्स वगैरह पसंद है। Number 7, shine turbine.
आप जब अपने साथ ट्रैवल पर जाते हैं तो अपने gadgets को चार्ज रखने के लिए पावर बैंक साथ में कैरी करते हैं, लेकिन पावर बैंक डिस्चार्ज होने के बाद आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। तो ऐसे में आप इस तरीके के गैजेट को अपने साथ रख सकते हैं जो कि आपके लिए एनर्जी जनरेशन में हेल्पफुल रहेगा। जी हाँ दोस्तों, ये एक तरीके की विंड टर्बाइन होती है जिसका इस्तेमाल करके आप बिजली बना सकते हैं। यानी कि अगर आपका फोन डिस्चार्ज हो जाए तो आपको पावर बैंक पे डिपेंड नहीं होना पड़ेगा, बल्कि आप इसकी मदद से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट भी कर पाएंगे। बस आपको इस गैजेट को वहां पर इंस्टॉल करना है जहां पर हवाएं काफी ज्यादा तेज हो, तो इसमें लगी हुई टरबाइन रोटेट करती है जो कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर का काम करेगी, जिससे कि आप अपनी पावर बैंक्स, मोबाइल फोन्स या फिर इसी तरीके के छोटे छोटे gadgets को चार्ज कर सकते हैं अपनी जरूरत के हिसाब से। साइज में छोटा होने की वजह से ये गैजेट काफी पोर्टेबल होता है, जो कि लगभग एक वाटर बॉटल के साइज का होता है, जिसे कि इजिली आप अपने साथ कहीं भी लेकर कैरी कर सकते हैं। तो किसी भी एडवेंचर ट्रिप में या फिर अगर आप कहीं ऐसी जगह जा रहे हैं जहां पर इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम है, तो वहां पर यह गैजेट आपके लिए इमरजेंसी में काफी हेल्पफुल रहेगा। नंबर 6, इनोमैट। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि इंडिया के अंदर 5G आ गया है और बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल भी कॉमर्शियली कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों आज भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास 5G smartphone ही नहीं है। यानी कि 5G तो उनकी सिटी में है लेकिन वो 5G का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे क्योंकि उनका स्मार्टफोन ही कंपैटिबल नहीं है। तो इसी प्रॉब्लम के सोल्यूशन के लिए खासतौर पर इस तरीके के 5G modem को बनाया गया है जो कि 5G के सिग्नल को वाईफाई में कन्वर्ट करता है। बस आपको इसमें अपना सिम इंसर्ट करना होगा, जिसके बाद आप वाईफाई का इस्तेमाल करके 5G use कर पाएंगे। नॉर्मल अगर आप घर में ब्रॉडबैंड लगवाते हैं तो वो काफी कॉस्टली पड़ता है और स्पीड भी उसमें आपको काफी नपी तुली मिलती है, लेकिन अगर आप इस 5G modem को इस्तेमाल करेंगे तो आपको काफी बजट में रहकर 5G की स्पीड भी मिल जाएगी और साथ ही आप एक ही साथ काफी सारी डिवाइसेस में 5G का इस्तेमाल कर पाएंगे। तो कमेंट करके बताइएगा ये गैजेट आपको कैसा लगा है, और मुझे तो ऐसा लगता है कि इंडिया के अंदर बहुत जल्द ऐसे ही gadgets की जरूरत पड़ने वाली है जिसका इस्तेमाल करके लोग 5G का इस्तेमाल करेंगे। नंबर 5, टूला माइक। आजकल काफ़ी लोग अपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल प्रोफेशनल रिकॉर्डिंग के लिए कर रहे हैं, जैसे कि बहुत सारे लोग पॉडकास्ट बना रहे हैं, यूट्यूब पर वीडियोस बना रहे हैं या फिर इसी तरीके के बहुत सारे कामों में आपको ज़रूरत पड़ती है एक ऐसे पोर्टेबल माइक की जिससे कि आप क्रिस्टल क्लियर साउंड रिकॉर्ड कर सकें। ऐसा ही एक माइक मैं अब आपको दिखाने वाला हूं जिसका इस्तेमाल आप प्रोफेशनली अपने कामों में कर पाएंगे। ये एक तरीके का ऐसा छोटा सा माइक होता है जिसे कि आप अपने कंप्यूटर या फिर अपने मोबाइल फोन के साथ भी अटैच कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों ये आपको अदर एक्सटर्नल कॉलर माइक लगाने की भी सुविधा देता है, लेकिन दोस्तों इस माइक की क्वालिटी काफी प्रोफेशनल रहती है। साथ ही इसमें आपको अलग अलग तरीके के फंक्शंस भी देखने को मिल जाएंगे, जिससे कि आप वॉइस गेन को भी एडजस्ट कर सकते हैं और साथ ही नॉइस कैंसलेशन के फीचर्स भी आपको इस छोटे से माइक में देखने को मिल जाएंगे। साइज में छोटा होने की वजह से आप इसे कहीं भी ले जा सकते हैं और जरूरत पड़ने पर यह आपके लिए एक छोटे से पोर्टेबल माइक के तौर पर भी काम करेगा। इसका इस्तेमाल ऑनलाइन क्लासेस और मीटिंग्स वगैरह में भी किया जा सकता है। नंबर 4, रॉक्सॉन।
दोस्तों अब मैं आपको एक ऐसा मल्टीपर्पज़ किचन टूल दिखाने वाला हूं जिसका इस्तेमाल आप आउटडोर कुकिंग में भी कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये एक तरीके का मल्टीपर्पज़ गैजेट है जिसके एक हिस्से का इस्तेमाल आप एक फॉक की तरह कर सकते हैं। बाकी इसमें आपको एक बॉटल ओपनर, can opener के भी ऑप्शन मिल जाते हैं और यही नहीं, ये आपके लिए एक स्पेटुला की तरह भी काम करेगा। साथ ही अगर आप चाहें तो इसे एक टोंग की तरह भी कन्वर्ट करके इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि इस छोटे से टूल में आपको वो सारी चीजें देखने को मिल जाती हैं जिनकी जरूरत हमें किचन में पड़ने वाली है। लेकिन अगर आप इन सारी चीजों को आपस में अटैच कर देते हैं तो इनका साइज इतना छोटा हो जाता है जिसे कि आप इजीली अपने साथ लेकर कहीं भी कैरी कर सकेंगे। तो ट्रैवलिंग के दौरान अगर आप अपने साथ कुछ चीजें रखना चाहते हैं खाना बनाने के लिए तो ये गैजेट आपके कुकिंग आइटम्स में हो सकता है। Number third, Exino 240 watt USB charger. आजकल आने वाले gadgets की चार्जिंग की बात करी जाए तो आपको काफ़ी सारे चार्जर्स कैरी करने पड़ते हैं अपनी एवरीडे लाइफ में। यानी कि आपको अपने लैपटॉप चार्ज करने के लिए एक अलग चार्जर रखना पड़ता है, mobile phone, headphone, power bank, इन सभी चीज़ों को चार्ज करने के लिए आपको एक अलग अलग पावर एडॉप्टर की जरूरत होती है। लेकिन अब मैं आपको एक ऐसा यूनिवर्सल चार्जर दिखाने वाला हूँ जिससे कि आप इन सारी चीज़ों को आसानी से चार्ज कर सकते हैं केवल एक ही चार्जर की मदद से। जी हाँ दोस्तों, ये एक ऐसा 6 पोर्ट चार्जर होता है जो कि आपके लिए 240 वॉट तक के आउटपुट को डिलीवर करा सकता है। यानी कि इस चार्जर से आप अपने mobile phone, tablet, laptops, camera, drones, इन सभी चीजों को चार्ज कर सकते हैं। ये आपको 240 वॉट तक की पावर आउटपुट डिलीवरी देता है और साथ ही साथ आपकी डिवाइस के हिसाब से कस्टमाइज कर देता है पावर को, जिसे कि आप इसके हर पोर्ट के बगल में लगी हुई डिस्प्ले पर साफ साफ देख सकते हैं। साइज में छोटा होने की वजह से इसे कैरी करना भी आसान है और इसे आप किसी भी प्लग में लगाकर आसानी से इस्तेमाल भी कर सकेंगे। Number second, Yubico. दोस्तों आजकल ऐसे बहुत सारे gadgets हैं और वेबसाइट्स हैं जिन्हें कि इस्तेमाल करने के लिए हमें एक पासकोड की ज़रूरत होती है। जैसे कि अगर आप अपने लैपटॉप का इस्तेमाल करना चाहते हैं और वो लॉक है तो आपको पहले पासकोड डालना पड़ेगा, जिसके बाद ही आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। ठीक ऐसा ही वेबसाइट्स में भी होता है जहां पर आपको पासवर्ड डाल के ही एंट्री मिलती है। लेकिन दोस्तों इतने सारे पासवर्ड को याद रखना बहुत मुश्किल होता है, जिसके लिए खासतौर पर इस तरीके की छोटी सी की को बनाया गया है। दोस्तों ये एक तरीके की ऐसी कस्टमाइजेबल की होती है जिसमें कि आप अलग अलग वेबसाइट्स के लिए आप अलग अलग तरीके के पासवर्ड्स को सेव कर सकते हैं। लेकिन ये पासवर्ड्स ऐसे ही नहीं खुलेंगे, इसमें पीछे की तरफ एक फिंगरप्रिंट स्कैनर लगा होता है जिसे कि बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन कराने के बाद ही आप अपने पासवर्ड को एंटर कर सकते हैं इस की के माध्यम से। यानी कि ये आपके अकाउंट्स के लिए एक फिजिकल की की तरह काम करेगी, जिसका इस्तेमाल आप अपनी डेटा को सिक्योर रखने के लिए कर सकते हैं। Number first, Pockter. दोस्तों स्मार्टफोन का इस्तेमाल तो हम सभी लोग करते हैं अपनी डेली लाइफ में, लेकिन अब मैं आपको एक ऐसा छोटा सा गैजेट दिखाने वाला हूं जो कि लगभग आपको सभी वो स्मार्टफोन के फीचर्स दे देगा जिनका इस्तेमाल आप अपने बड़े से फोन में करते हैं। लेकिन इसका साइज देखा जाए तो एक कॉइन के साइज के बराबर होता है लगभग। जी हाँ दोस्तों, इसमें सामने की तरफ एक छोटी सी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और इसमें आपको बहुत सारे अलग अलग फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि इसमें आप SD card भी इंटर कर सकते हैं और ये 3D graphics को भी आसानी से प्ले कर सकता है। वाईफाई और ब्लूटूथ कैपेबिलिटीज के साथ ये और भी ज्यादा कस्टमाइजेबल हो जाता है और अगर आप चाहें तो इसमें वीडियोस वगैरह भी प्ले कर पाएंगे। इसका इस्तेमाल आप एक सेंसर के तौर पर भी कर सकते हैं, जैसे कि अगर आप अपनी स्पीड वगैरह नापना चाहते हैं तो दोस्तों ये आपके लिए एक स्पीडोमीटर के तौर पर भी काम करेगा। यही नहीं, ये आपके लिए एक स्मार्ट वॉच के तौर पर भी काम कर सकता है अगर आपको इसकी जरूरत हो तो। यानी कि काफी सारे मल्टीपर्पज फंक्शंस आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आपको एक मोबाइल फोन में देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों कमेंट करके बताएगा कि आपको ये यूनिक गैजेट कैसा लगा है और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।